हेलो एवरीवन और स्वागत है आप सभी का एक दम बिल्कुल क्लास 10 के सी बीसी बोर्ड के स्पेशल कोर्स में तो सबसे पहले अब हम शुरू करेंगे सबसे पहला चैप्टर जो आज हमारा रहेगा दा राइज ओफ नेशनलिजम इन यूरोप यूरोप में जो नेशनलिजम वर्ड है कि हम क्या मतलब समझते ओफटावट से नेशनलिजनम होना चाहिए जैसे नियूटन के सिर्फ पे अपल गिरा था तो पता चला था कि न्यूटन के भी लोग एक्जिस्ट करते उसने यह दिमाग लगाया तो नैशनलिजम कहां से आया और यह यूरोप से इतना क्यों रिलेटेड है भाई हम यूरोप से क्यों स्टार्ट कर रहे हैं इंडिया से क्यों सबसे पहले भारत हमारा देश हैं हमसे के देशवास ही है तो सबसे पहले तो इस दर सीशोरू करना चाहिए पर यूरोप से क्यों शुरू कर रहे हैं और क्या ड्रीम था यूरोप का वह बैसे डाउट यजब इस चैप्टर प्ड़ें तो मैं आने चाहिए ब्रींगान वर् और हम जो है फ्री में ही करेंगे ठीक है चलिए देखते हैं अपके माइन में डाउट आ रहा है सबसे पहले बात की नेशनलिजम क्या है आया कुछ माइन में कि क्या डेफिनिशन होती है चलिए आगे देखते हैं कि बेसिकली होता गया है यह मैं आपको बताऊंगी कि यह पिंटिंग्स की इसे किसने बनाया है फेड्रिक सौरियो ने फेड्रिक सौरियो कौन थे वो मैं बताऊंगी बटी चार इमेज देखर अलग लग इदर लोग मर रहे हैं यहां पर रैली निकल रही है बहुत बड़ी सी उपर से भगवान आ रहें तो यह जो इमेज है हम इस यह सारी चीजे मॉडन स्टेट तो यह सारी चीजे होती जो है हम पड़ेंगे तो चलिस इमेज को हम पढ़ते हैं डीटेल में यह मेज यह जैसे यह इंसी आटी ओपन करो गे तो फस्ट चैप्टर में पहले ही पीच पे हमारे पास यह इमेज दिखती है अभी इमेज आई ह लोग रेलिया निकाल रहे हैं यहां पर आगे अमेरिका चल रहा है पीछी फ्रेंस चल रहा है यह क्या चीज़ है बहुत प्यारी सी मेज है तो यह किसके माइन में इतना बड़ा इतना शांदार आइडिया इस इमेज को कहा गया है तर द्रीम और वाइड वाइड डेमोक्र प्राज्य हो ठीक है यह फैक्ट्ट्र में नेशन मतलब सारे देशों के बीच में इस पैक्ट छोगया दोस्ती ओ गई है और यह किस तरफ जा रहे हैं एक रीपब्लिक कंट्री की तरफ जा रहे हैं स्वतंत्र गन्राज्ये की तरफ यह जा नहीं जहां पर सब लोग एक्व एक स्वारियो फैडरिक सोरियो जो है इंपर्टन नेम है याद कर लो इस बंदे को इस बढ़ यह कौन ता सबसे पहली बात यह था फ्रेंच आटिस्ट तो यहीं से राइज होता है अपना वन माक्स का क्योशन की भाई यह कौन था वन मार्स क्योशन में आ सकता है कि who was Fедrick Sauriau किन कंट्री से बिलॉंग करता था तो यहाँ पे आपको लिखना है France France ना मा सकता है French नहीं मा सकता है तो अपने को वन मार्क्स में आँख बंद करके सीदह अंसर लिखना है कि फेडरिक सौर्यू जो था वो फ्रेंच कंट्री से बिलॉंग करता था पेटर आवाज नहीं आ रही तो एक बार अपना येरफोन दुबारा से लगाईए क्योंकि क्लियर है यहां से वोईस दुबारा से सुनिए ठीक है अब फेडरिक सौर्यू जो था उसने सीरीज सयार कर यह जो पेंटिंग है वो कॉन इसको क्या बोला गया डेमोक्रेटिक शोशल रीपब्लिक ऐसा उसने कहा था तो इसकी पेंटिंग का नाम आप सकता है कि इस पेंटिंग को उसका जो सपनों की दुनिया थी वो किस क्या नाम दिया उसने वन मार्क्स में यहां पूचा गया ना वहां पे एक पेज से इस बारे में डिस्क्राइब किया गया है कि यह पेंटिंग कहती क्या है क्योंकि यह पेंटिंग ना बहुत स्ट्रॉंग रिप्रेजंटेशन देती है बहुत बताती है कि लोगों के अंदर जो रीपब्लिक लेने की चाहा थी मतलब की एक सब बॉनार्ग की खतेम करने की इच्छा ती वह कितनी स्ट्रॉंग हो गई थी लोगों के उपर क्या इम्पेक्ट आया एक कंट्री का दूसरे कंट्री के उपर एक कल्चर का दूसरे कंट्री के उपर क्या इमप्यंट आया यह सब यह पेंटिंग बताती है सबसे प्ल connect1 मे जो सबसे आगे चल रहे हैं वो कौन चल रहे हैं यूरोप और अमेरिका के लोग चल रहे हैं जो सबसे आगे फ्लैग लेके चल रहे हैं वो कौन सी घंट्री के लोग चल रहे हैं यूरोप और अमेरिका के लोग चल रहे हैं लंबि सी रेल बना के और उनके पास स्टैच्व अपार्टी है इस पेंटिंगम ढाएं दूबारा से यहां पे जो आगे चल रहे हैं व युरोप और अमेरिका के लोग और बोस्टेच्व यूप Under ання को पुछते हूँ जारे पूछते हैं क्यों क्लास का जो सीन है 9th क्लास में जब हमने फ्रेंच रिविए शन पढ़ा था तो ये स्टेट्व लिबर्टी अमेरिका को किस ने इप किया था फ्रांस ने गफ किया था जब अमेरिका अमेरिका रिकु रिपलिक मिला था अजाद हुआ था अमेरिका कॉलोनाइजेशन से तो महा फे फ्रांसी लिवP करी ते अब जव फ्रांस में उसको स्टेट व लिबर्टी उसको स्टैट्व बड़र्टी बटी तो वह वाली ऑंटी जो है ठीक है अब इसके बाद है कि उसके होमेज मतलब आपरिंग खोमेज मतलब अपनी पूजा अरपन करना कुछ रिस्पेट दिनला एक हाठ जोड के जो रिस्पेट देता निस्हां भगवान के आगे जाके करते वैसे रिस्पेक्ट देना की बढ़ा प्रांसी सी करांथी पढ़ रहे थे या फ्रेंच रिवल्यूशं पढ़ रहे थे लिबर टैम सलम अजादी की आप अपने रिबर लिबर टीज्टी लीजाई की आजाद हो आप अपने डिसीजन्स ले सकते हो खूद ठीक है अब इसके बाद होता है की फीमेल पढ़ रहे थे तब जब फ्रांस आजाद हुआ था फ्रांस में जब कॉंस्टिट्यूशन आया था तो हमने कुछ सिंबल्स पढ़े थे ना इन्स क्लास में तो उन्स सिंबल्स में से यह वह आंटी ती जिनके पास था टॉर्च न का मतलब है कि मतलब अब यहां पे रिपब्लिक आ गया है और दूसरे वाट में क्या है जो भी लॉँ है और जो भी में और जूली धी की प्सारे नहीं ले रखे हैं तो इससे क्या डश harassment होता कटने का scope ही ना बचे ठीक है की है रिपीट करूं पीटा क्या रिपीट करना है मुझे ये बता हूं चूर के आपको सब कुछ रिपीट कर दूंगे जो टापिक नहीं समझ आया है ठीक है अभी तक जो मैंने पढ़ाया जो Thai reach sorry उतया है उन लोने चार revolution हो चुके हैं वो अपनी Statue of Liberty को पूछते हुए जा रहे हैं आगे यहाँ पर एक आंडी खड़ी है जो फ्रेंस revolution में थी इनके हाथ में एक मशाल है और यहाँ पर जो है यह जो चीज है यह चार्टर है चार्टर में क्या क्या लिखा है राइट लिखें हैं सारे भाई सारे जो वी सिटिजन्स होते हैं उनके जो राइट हैं वो लिखें हुए हैं इसके बाद क्या है इसके बाद अर्थ पर जो है छोट शैटर टुकड़े पड़े हों किसके एपसोलिस्ट के एपसोलिस्ट कौन होते हैं आपकी NCRT में एक ब्राउन बॉक्स यलो बॉक्स एक टम लिखी होगी एपसोलिस्ट कौन होते हैं वो लोग जो की जिनके उपर कोई पावर नहीं हो वो सबसे बड़े हो किसे ठाहे वो हो जिसको कोई दयाबहाव नहीं पड़ेगा तो एसने पुकड़े पड़े हुए हैं देखो यहां देखो यह जो टुकड़े पड़े हुए हैं मतलब यह क्या डिपिक्ट कर रहे हैं अब कोई भी मुनार्की या कोई भी राजशाही या तानाशाही नहीं चलेगी आई बात समझ में यह टुकड़े इसलिए पड़े हुए कि हम मतलब क्या होता है तर नों टम हाइलाइट करें हुए क्योंकि वन मार्क में आपसे पूच लिया जायेगा की ठीक है अब utopian vision जो मैं आपको बता रही थी utopian क्या होता है एक ऐसा world एक ऐसा समाज जो कि practically अभी तक possible नहीं है मतलब जो सौर्यू था सौर्यू ने सोचा कि मतलब उसका imagination ऐसा था कि मैं अपना dream ये सोच रहा हूं जो कि practically अभी तक possible नहीं है पर हो सकता है आगे चलके अब suppose करो आप सोचों कि practically possible क्या नहीं है हमारा utopia क्या होगा हम उड़ने लगें हमारे पंक आजाए हम उड़ने लगें तो ये practically अभी कभी real world में possible नहीं हो पाए है आगे कभी हो तो पता नहीं बट अभी तक तो ये कल्पना ही है ये हमारी imagination है कि हम आसमान में उड़ने लगेंगे तो interactions में डिवाइड किया अलग अलग लग लोग देखने हम क्योंकि हमने समें काफी तरह के जंडे देखें ये अलग country का जंडा है ये अलग country का flag है अलग इलग अलग कंट्री के flag है मतलब सार और सने उपर लिखा भी है अपक्ट धैट्ट बिट्विन nations the fact between nations मतलब जो देश है नेशन मतलब जो कंट्रीज है देश है उनके बीच जो समझोता हुआ है दोस्ती हुई है वो ठीक है तो इसने दिया है कि भाई लोग जो है अलग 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 नेशन के हैं पर जो अपनी अपनी आइडेंटिटी कैसे लेके आएंगे अपने फ्लैग क ठीक है फ्लैग अप देखो आइडेंटिटी का मतलब यहां पर क्या होगा कि अलग अलग नेशन से उन्हें कैसे पता चला वो किस नेशन के हैं कैसे हम किसी नेशन की पहचान करेंगे तो यहां से आता है दा सेंस ओफ कलेक्टिव बिलॉंगिंग अपने पन की पहचान होना जिसको देखके लगे कि यह हमारे से रिलेटेड है जिसे कभी मूवी से देखते हैं मूवी में कोई इंडियन जो है पॉरिन कंट्री में जिसे कभी खुशी कभी गम में देखाता अपने जब शारुक खान के घर में रितिक रोशन रहने जा रहा होता है तो काजोल को करीना कैसे आएगी अपने नैशनल फ्लैक नैशनल कॉस्टियूम से आएगी तो उसरैकर ऑहली में कौन रोग चल रहे है वो अपना नैशनल फ्लैग लेके चल रहे है अपने अपने कॉस्ट्यूम स्लेके चल रहे हैं अपनी नैश्ट ुम में चल रहे हैं वह है कोई जाएगा पढ़तो हो पहले थोड़ा सा कोई Stephen ने के तो अब क्या था कि इसके बाद USA आगे चल रहा है USA के पीछे कौन चल रहे अब कंट्रीज याद रखो Switzerland उसको फॉलो करी ये France, Germany उसको भी जर्मानी को कौन फॉलो करी आउस्ट्रिया, Kingdom of two Sillisilis Sillisilis जो Kingdom होता है वो कभी Italy का पार्ट हुआ करता था ये दो अलगरा Kingdom थे नेपल्स और Sillisilis Sillisilis तो इन दोनों ने अपने आपको कंबाइन किया तो Kingdom of two Sillisilis Lombardi, Poland, England, Ireland, Hungary and Russia तो ये पूरी almost European countries है वो सारी एक जो लुसना निकाल रही है ठीक है अब उपर से देखो यहां से जो है जीसस क्राइस्ट महाँ पर भगवान विश्णु तो हो नहीं सकते हैं आपके फॉरें की बात कर रहे हैं अपन आपके तो जीसस क्राइस्ट है और भी जो भी एंजल से संत महात्मा लोग है सब उपर से इस अद्बुत नजारे को देख रहे हैं सब देख रहे हैं कि भई यह जो मैई जो चीज है यह जो वर्ड है वो कितना अच्छा वर्ड है और यह किस चीज का संदेशा दे रहा है भाईचारे का दा आइट आटिस्ट ने क्या सिंबलाइस किया है फ्रेटर्ट एमंग दानेशन जो भी देश है उनके बीच में भाई चारा पॉइंट फॉर्ट दुबारा से रिपीट करना है ओके इन सॉर्यूज उतोपिया विजन दा पीपल ऑफ वाइडार ग्रूप डैस डिस्टिंक नेशन इडेंटिफाइट थू देर फ्लैग देन नेशनल कोस्ट्यूम्स तो भाई उतोपियन नेशन मैं विजन इतना आईडियल है कि उसमें लोग जो е अलग अलग उलग ग्रूप में डिवाइड करने के बाद वो लोग अपने देश के जंडे लेके ठेसे लिए पारेड देखते हो नहीं omara just कंट्री के फ्लैग है वह लोग ले के आ रहे हैं को स्ट्यू मतलभ और अए कपड़े यहां पैन हृह रहे हैं जैसे जब कुझरात में जाते हैं तो वो जो घागरा पेनते हैं वह सादवी पैणना जो होता है वह会 होता है इंडिया का कल्चर होता है तो तो इसे क्या हो रहा है फ्रेठनेटी मतलब होता है भाई-चारा प्रेठनेटि एक सिंभलाइज करता है क्या डिपेट करता है क्या समझाता है fraternity among nations of the world मतलब देश के पूरी दुनिया के देशों के बीच में कितना अच्छा भाई चा रहा है लोग कितने मिल जुलकर प्यार से सद्भाव से रह रहे हैं यह जो है यह image हमार को यह समझा रही है ठीक है आई बात समझ में कोई डाउट चलिए क्विस के लते हैं तो क्विस का पहला सवाल है nationality of the artist frederick sauryu who visualizes painting of society made up of democratic and social republic जो artist frederick sauryu वो किस country से किस nation से belong करता था जिसने painting बनाई थी democratic and social republic की आपके options जर्मानी भी स्वेस्टी फ्रेंच डी अमेरिकन तो फटापट से बताई यह वो कौन सी country का artist था जिसने यह painting बनाई थी इसलिए मैं कह रही थी कि बचे वनमाक्स में पूछ लिया जा सकता है तो इसका जो सही answer है डाइट इस फ्रेंच या फिर फ्रांस भी हम लिख सकते हैं डिपेंड दोनों में से जो भी option आपको मिले यह सही है कि फ्रांस या फ्रेंच में से फ्रेंच आटिस था यह ठीक है आई बात समझ में चलिए emergence of nationalism in Europe Europe के अंदर nationalism कहां से आया यूरोप में कहां से शुरुआ तो ही nationalism की अच्छा विटा फिफ्ट पॉइंट समझ में नहीं आया है वाहिद मैं आपको रिपीट कर देती हूँ एक बार फिस पॉइंट जो फिफ्ट पॉइंट है फ्रम दाहब heavens above Christ saints angels gaze at the scene मतलब उपर आस्मान में से अब इसको ना रमायन का सीन संहारद मनी उतना है संथ मात्मा अत्मा उतने हो वह सब देख रही होता है जमीन पे संत मात्माइ उसी मतलब तॉइन के लुएं के दिए दर इन के में इस क्राइस में वहां जो बैसमान से लिए प्रेख्ट य हैं उसिए असमान से देख रहे हैं जो सेंट्स हैं मतलब महान आत्मा एं जो हैं वो महान व्यक्ति आसमान से देख एंजल सूपरिश् Kleider हैं वह देख रहे हैं ऊपर से इस अदू नजारे को गेज Hudson मतलब टक-tकी लगाए देख रहे हैं बहुत प्यार से निहार रहे हैं विक्वाज इस सो बहुत आखों को सुकून देने वाला है ये चीज की भाई पूरा देश जो पूरे वर्ड के देश हैं वो सब मिलकर इस रैली में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इससे क्या सिंबल मिलता है आटिस्ट को क्या लगता है जो सौरी वह अंकल थे अपने उन्हें क्या लगता है उनको क्या सिंबल नजर आता है भाई चारे का एकता का सद्भावना का कि भाई जो सारे लोग है इतना मिल जुलकर रहे हैं तभी तो इसने बोला था यह उतोपिया सुसाइटी है यही तो बोला था उसने ठीक है चलिए और कोई डाउट अब देखते हैं इमर्जेंस अफ नैशनलिजम इन यूरोप में क्या होगा नैशनलिजम जो चीज थी वो कैसे राइज होई न यूरोप के अंदर कौन कांसी कंट्री थी सबसे पहले बात तुमना भी आपको श्टार्टिंग में कंज इना यूरोप में में पढ़ेंगी कि इन जो कंट्रीज में है वो नैशनलिजम कहां से आया कौन सी कंट्री का इंफ्लूएंस किस कंट्री पे आया ठीक है चलिए अब देखते हैं कि कि ओके सबसे पहले बिटा रिपीट कर दूंगी सारे पॉइंट रिपीट करूंगी डोंट वरी फॉर दैट चलिए एक बर फिर से इक्स पॉइंट देख लेते हैं यही समझाया मैंने कि उपर से जो थे सारे जो जीसस क्राइस जो उनके भगवान थे सब इस चीज को देख र इंपॉर्टेंट है आपको यहां पे डाउट्स क्लियर करने सबसे ज्यादा जरूरी है तो इस चीज़ पे ज्यादा फोकस करी सबसे पहले कॉपी में एक लाइन बनाई बीच में डिफ्रेंस वाली लाइन बनाई है एक तरफ लिखिए नेशन स्टेट और दूसरी तरफ ल एक यह लोग ठीक है तो एक अपने को यह दिफरेंस समझना एक ही नेशन स्टेट्स क्या होते है और मॉदन स्टेट क्या होते है क्या डिफरेंस है क्यूआ यी चीज़ians लोगह तो बेता आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हम nationalism क्या है nations कहां से आये यह तर्म कहां से आई यह वाली difference अगर समझ में आ गए तो हमें यह समझ में आ बूझ को नेशन स्टेट से यह थे modern states नहीं चाहिए थे ठीक है क्यों लोगों को जो multi dynasty वाले rules ते multi national dynasty वाले empires थे वो नहीं चाहिए थे बल्कि नेशन स्टेट से यह थे तो हमें इसके लिए इसक अपनी डिफरेंस जो है डेफिनेशन क्लियर करनी जरूरी है तो फटा फट पर से लाइन कीछ किये लिकिये एक तरफ मॉडन स्टेट और एक तरफ रिकिये नेशन स्टेट ठीक है चलिए अब ये कब की हो रही है 19th century की तो जल्दी से emergence मतलब होता है rise होना किसी चीज का उदे होना emerge मतलब होता है बाहर उठके आना तो वही rise कैसे आ है उदे कैसे हुआ यूरोप के अंदर nationalism का basically ये बात कहना जा रहा है अब्धा 19th century की बात है् तो 19th century सबसे पहले बता हो है तो मैं 19th century बोल रही हूं ये ज़ीन संचुरी के टाइम पर क्या था कि nationalism जो है एक फोर्स की तरह आया, फोर्स की तरह मतलब एक बल की तरह आया कि लोगों में लहर आई इस चीज की, कि नैशनलिजम चाहिए, राश्ट्रवाद चाहिए, मलब लोगों को, लोगों और वुचे लेहर थी पूरे यूरोप में इस तरीके से फैलिज से आंधी आती है ना, कि आंधी एक जागे से पूरे एडिया में फैलती चली गई, वैसे नैशनलिजम की एक आंधी आई और इसने लोगों के माइंसेट चीज कर दी, माइंसेट मतलब आपकी मेंटालिटी सोचने के तो आपके जो थोट्स है, वो पॉलिटिकल कंडिशन्स है, वो मांसिक और जो प पीपिंग चेंजेज इन पॉलिटिकल और मेंटल वर्ल ऑफ यूरोप, मतलब यूरोप के लोगों की मांसिक और राजनितिक कंडिशन्स या पिर जो सोच थे, जो उनके विचार थे, एक दम से लहर की तरह आए और पूरा चेंज करके चले गए, ठीक है, अब हाँ बिलकु और मेंटल चेंजेज आए, उसकी वज़े से क्या हुआ, इन चेंजेज की वजए से, यॉरोप में राइस हुआ, इमर्जन्स वा नैशन स्टेट का, इमर्जन्स कहे लोगो जिसको ये टम याद नहीं राती है, हम ईसे कह लेते है, राइस, राइस और नेशन स्टेट, ये लिख लो आप कोई दिकत नहीं अपने को इसमें इमर्जेंस बाद बारी भारी वर्ल लग रहा है तो हम यह पर राइज लिख लेंगे ठीक है नेशन स्टेट्स का अब नेशन स्टेट्स क्या थे इसकी जागे उन्होंने रिपलेस करी सबसे पहले तो नेशन स्टेट्स जो थ के उन्होंने रिपलेस किया मल्टि नेशनल डाइन स्टेट्स को डाइन स्टेट्स कौन जो सम्राजय होते थे जो रा जा जा जो कर थे जो समराज जिए अवा करते थे उन सब को न이지 किया ठीक है अब बताओ शबसे पहली बात में एयसाओ घंध एकैर आह सपोस्त कर रहा है इस पे एक राजाई दरश्कार एक एधर से आक्रमन हो रहा है इधर एक राजाराज कर रहा है और यह पिर एक एसी जगह सब लोगों के मैं Golf चीज सुए So बता रही हुं बता वही बतारी हूं, नेशन स्टेट का मेलिंग भी बतारी हूं, ठीक है. अब इसके बाद होता है कि modern state क्या था? modern state वह state है, सबसे पह Ott Afri, modern state के बारे में पढ़ेंगे. तब ही नेशन स्टेट, क्योंकि लिएpi nation state एक step ऐगे का state है, तो पहले पुराना वाले तो पढ़ दें कि क्या चीज है तो modern state वो state है जिसमें एक ही के पास power होती है आपका particular area है मतलब इतना आपका area है suppose कर लो ये आपका राज्य है आपके पास पूरी power है centralized power जो होती है वो एक के पास ही रहती है सुवेरियन कंट्रोल मतलब किसी एक ताना शाह के पास सुवेरियन मतलब होता है कोई भी king को ले लो queen को ले लो या जो भी यहाँ पर राज करता है ना उस बंदे को ले लो सुवेरियन मतलब यह होता है तो modern state क्या हुए modern state यह हुए कि किसी centralized power मतलब central से समझो यह अपना हाथ है यहाँ पर यह center है तो जो सारी power रहेगी वो इस center पर रहेगी आर यह बात समझ भे इस center वाले बंदे के पास रहेगी और center में कौन होगा top class जो बंदा होगा top पर बंदा होगा top पर कौन राजा या रानी वही हो सकता था उस time पर पुराने time पर तो राजा शाही शाहणी चलते थे ना जो राजाओ के शाहणते वही चलते थे तो जो modern state है वहाँ पर power किसके पास रहेगी राजा के पास power रहेगी जो भी वहाँ पर राज कर रहा होगा ताना शाह राजा होगा, रजशाही राजा होगा, उसी के पास जो रहेगी, ये सारी पावर रहेगी, जो भी अथोरिटी होगी, वो उसी के पास होगी, सेकंड पॉइंट वच्छा रिपीट कर देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, अब इस तरीके से समझो, येरोप में अलग-अलग कंट्रीज थी, सिंपल भाशा में चलेंगे, अलग-अलग कंट्रीज थी, अलग-अलग कंट्रीज में जिसे एक देश है, एक देश के उपर कोई दो राजा थे, वो राजकरन, टेश्य मतलब होता है, कि जो राजशाही राजशाही थी, राजशाही थी, राजशाही थी, राजशाही थी राजाओ का, जालग-अलग का जो सम्रहाजज था वो, वो टाइम पीरिट इसमें क्या था अब जब यह ऑंदी आई, इसकी नैश्नलिज्म की आँदी आई तो सब से पहले लोगोंने क्या बोला कि हमें इक नेशन स्टेट चाहिए, जब मैं नेशन स्टेट की बात करती हूँ, तो नेशन स्टेट का मतलब होता है कि हमें सिर्फ अपना एक राज्य चाहिए एक देश चाहिए नेशन मतलब होता है कंट्री एक एरिया जो सिर्फ अपना हो ठीक है तो यह जो होता है लोगों ने बोला यूरोप के लोगों ने क्या बोला हमें अपना नेशन स्टेट चाहिए हमें यह मल्टी डानिस्टी रूल वाला सिस्टम नहीं चाहिए ठीक है आई बात समझ में दुबारा समझाओ तो फटा फट से बताओ मुझे कि नैशन स्टेट वाली बात सेकेंड पॉइंट समझ में आया हूं ठीक है नैशन को दुबारा से एक बार में बोल देती हूं फिर से कि जब यह आंदी हाई जब यह आई नैशनलिजम की तो लोगों के माइन में आ गया कि भाई अब हमें नेशन स्टेट चाहिए हमें यह मल्टी नैशनल डैनिस्टी वाला एंपायर जो है यह सब हमें नहीं चाहिए अब देखते हैं मॉडन स्टेट मॉडन स्टेट के क्या करेक्रिक्रिक बता है मैंने राजा का कंट्रोल हुआ करता था उसकी अपनी टेरिटरी पे उसका जो डिसीजन हो गया वही फाइनल हुआ करता था लोगों का डिसीजन में इसका कोई रोल नहीं होता था ठीक है यहाँ पे यह काफे टाइम से चल रहा था यह पुराना मैथर तक तो हो गए दो नैशनल स्टेट में क्या होता है जो मेज़ॉरिटी ऑफ के सिटीजन्स हैं वो होते हैं मतलब लोग अपने लिए राजा खुच मलब अपने लिए गवर्मेंट जो हम चूस कर रहे हैं आज हमारा चल रहा है सिस्टम की वोटिंग होती है इलेक्शन होते हैं तब जाके हमार लिए जैक पहचान हुआ करती थे वो राजया के लिए हो रहा God it was. यहां पर बात समझो मोडन स्टेट मे क्या हो रहा है कि आपके लिए राजय सबकू चेराजा का भगवान है नैशन स्टेट मे क्या हो रहा है यह देश diligence अब कूझ यह शोडिश्थ की प्र McMिच ऐग झेख लेता है कि marichten स्टेट और श् niżने में क्या क्या होता है मोडन स्टेट्स में अपने पाव नेशन स् У such में होते हैं कि नेशन सेट में हमारी खुद की आइडेन्टिटी होती है जो देश के लिए होती है एक कौमर अइंटिटी देश में चाहे हजार लोग रहें चाहे जाए दसपोर लोग रहें सबके लिए जो एक रहे गा वह देश रहेगा सर्वो पर्याँ अपसर रहे गा मोर्डन स्टेट में जो सारी पावर रहं रहेगी वो तो उन्होंने क्या करा था 1822 में क्या करा 1842 में तरी 1882 में उन्होंने एक definition दी राश्टर क्या एक यूनिवर्सटी के अंदर अपना लेक्चर दे रहे थे तब उन्होंने समझाया बाद में उनकाई पेपर भी पब्लिश हुआ तो उस पेपर का नाम था क्वेस्ट सी क्यों उन्हें नेशन इस तीज को इतना इंपॉर्टन लिए याद रखने की ज़रूत निये यहां से हम रेनन के according definition समझेंगे क्या होता है what is nation राश्ट्र क्या है रेनन ने बोला सबसे पहली बाद वो लोग जो कि भेदबाव करते हैं जिनने लगता है कि common नहीं होना चाहिए उन सब को उसने क्रेटिसाइज किया कि जिन लोगों को लगता है कि वह सबसे उपर हैं नेशन उनके बाद में हैं वो लोग अच्छे नहीं हो सकते वो लोग कभी नेशन बना ही नहीं सकते आई बाद समझ में ठीक है उसके बाद उसने बोला कि अब वो क्या definition बता रहा है व experience जो भी किया जैसे कि आपने past में ये जैसे आपके दो दोस्त आप दो दोस्तों बच्पन से लेके आपने जितने भी उतार चड़ाव देखे बेड़ा तानाशा क्या होता है जो अपनी मर्जी की चलाता है तानाशा मतलब जब अगर आप उसका रूल नहीं मानोगे उसकी बात नहीं मानोगे तो वह आपको कोई भी सजा दे सकता है और कोई उसके खिलाब आवाज भी नहीं अठाएगा ठीक है आई बात समझ में ठीक है अब क्या होता है कि बिड़ा लास्ट इंगा है नेशन अपन पढ़के कल से जो कल की वाली क्लास उसमें French Revolution पढ़ेंगे क्यो लोगों के sacrifice हो मतलब लोगों ने बलिदान दिया हो उस देश के लिए उस जगे के लिए आपका उस देश में भक्ती हो जैसा अभी आप सब कमेंट में बोल रहे थे ना प्यार हो प्राइड हो उस देश के लिए बलिदान दिया हो उसने वो देश उसके लिए सब कुछ हो त इसने एक important term बोली थी, plebiscity, plebiscity क्या होती है, plebiscity जो होती है, plebiscity इसने क्या बोला, a nation is there for large scale of solitary and its existence of daily plebiscity, अब इसने बोला, एक तो उसने definition बताई, यह वाली कि यहाँ पर past हो, सबका, सबने sacrifice किया हो, देश के लिए, आरिये बाद समझ में, ठीक है, इसका, subsequently and entitled, entitled मतलब होता है, किसी से जुड़ा हुआ होना, ठीक है, मैं इस चीज को रखने के लिए entitled हो, मतलब कि यह चीज मेरी है, मैं इस पर हग जमा सकता हूं, ठीक है, subsequently मतलब होता है, next, या फिर उसके आसपास जो चीज होती है, ठीक है, तो to have a common glories in the past, to have common wills in the present, to have the performed great deeds together, तो अब यहाँ पर क्या कर रहा है, दूसरी definition क्या होती है, नेशन की, दूसरा characteristic क्या होता है, कि भई, हमारा past common हो, past की कहानिया common हो, हम present में भी एक ही जैसी सोच रखते हों, जो कि देश का भला हो, ठीक है, हम अच्छे काम करने के लिए साथ में आए, तो वो चीज क्या होती है, नेशन के लोगों के लिए जरूरी होती है, क्या characteristic बता रहा है, कि कौन से लोग, नेशन के लोग कलाएंगे, इसका same past हो, मतलब आपने past miss से एक जैसी लड़ाई या लड़ी हो, ठीक है, अब इसके बाद है, कि आपका present जो है, present में काम करने की इच्छा same हो, आप अच्छा काम करने के लिए देश में आगे जा रहे हैं, डाटन नेशन के लोगों का characteristic होता है, तब उसने बोला कि यहाँ पर exist करती है plebiscity plebiscity होता है, जन्मत संग रहे, मतलब लोगों की इच्छा के according, plebiscity का मतलब होता है कि direct vote के साथ citizens जो accept कर सके और reject कर सके कोई भी चीज, आप सपोस्कोर आपकी government ने कोई proposal रखा, मतलब कोई भी rule रखा, तो plebiscity से क्या होगा, अगर plebiscity का मतलब हुआ, यह French word जो होता है, इसका मतलब क्या होगा, कि government ने कोई भी चीज रूल रखा, आप की जो आप लोग है, जो जन्ता है, जो वोट देने लाया कि, मतलब अपन तो वोट देने लाया किया, मतलब अपन तो वोट देने लाया ने नहीं हो, eligible नहीं हो, जो जो वोट देसके है, वो उसको accept करे, यह वो जनता के उपपर है, वो citizen के उपपर है, तो basically definition क्या होगी, brown box में तो definition लेकिविए NCRT में, plebiscite is a direct vote by which all the citizens of nation of a region can accept or reject a proposal, दुबारा repeat करती हूँ, plebiscite is a direct vote by which all the citizens of a region or a nation can accept or reject a proposal, आई बात समझ मैं हिंदी में समझाती हूँ, plebiscite वो संग्रे होता है या वो power होती है by way, जहां से देश के सारे लोग मिलके किसी भी प्रस्ताव को, किसी भी idea को या तो reject कर सकते हैं या accept कर सकते हैं, आई बात समझ में, चलिए फटाफट से इसके बाद हमबन क्यों स्केल लेते हैं, एक बार quiz से, चलिए quiz केल लेते हैं, quiz का जो हमारा सवाल है, pick out the correct definition for the term plebiscite, मतलब plebiscite जो term है, इसके लिए इन में से कौन सी जो definition है, वो correct है, एक दम, फटाफट से बताईए, जल्दी से बताईए कि plebiscite मतलब क्या होगा, यही से यह जो चोटी चोटी टम से ना विटा, यही वन मार्क्स पे लिखने को आती है, चलिए इसका आंसर में बताती हूँ, plebiscite is a direct vote by which all the citizens of a region are asked to accept or reject a proposal, यही चीज में आप से समझा रहीती है अभी तक, ठीक है, नैशनलिजम और नेशन, लास्ट इंग जो है अपनी कि भई, ये नेशन नैशनलिजम और नेशन, नैशनलिजम यहाँ से अभी तक मैं नैशनलिजम इन ये रोप पढ़ रहते हैं, आपने देश के लिए प्यार आना गर्व की बात हो ना वो नेशनलिजम कहलाएगा आपको यह फीलिंग आए कि आपकी कंट्री सबसे उपर है सर्वो परी आपकी कंट्री अपसे उपर जो है हमारा जो देश है वो सबसे महान है लाइक इस्ट और वैस्ट इंडिया इस दा बैस्ट वह वैसी वाली थिंग ठीक है दूसरे हम क्या बोल सकते हैं कि वो लोग जिनका सेम इंट्रेस्टो मतलब जिनका क्रेस जिनकी कल्चर जाती रंग बेदबा उन से कोई मतलब नहीं उनके लिए जो सबसे उपर कॉमन इंट्रेस्ट क्या होता है कि हम यूरोप के लोग हैं इमाजन कर लोग हैं हमारे अंदर नेशनिजम की फीलिंग आई है तो क्या मतलब हुआ कि हम यूरोप के लोग हैं हमारे लिए जो हमारा देश है वो सबसे उपर है और देश की जो गाथाएं है अच्छी बाते सुनके हमें बहुत गर वो feel होता है हमें बगर्व की feeling आती है ठीक है अब बचे पूछ रहे थे plebiscity का मतलब plebiscity मतलब बेटा वो होता है कि कोई भी देश सपोस कर लो जोते भारत है भारत के पास लोगों का वो अधिकार जिससे वो government का कोई भी जो प्रस्ताव है government जो भी सरकार है उसका कोई भी प्रस्ताव हुआ कि भाई government ने कोई law निकाल दिया तो उसको accept कर सकते हैं या उसको reject कर सकते हैं plebiscity is plebiscity is बेटा चैतने यह होता है कि जैसे कोई भी देश है वहाँ के लोगों को कोई भी region है या कोई भी nation है तो वहाँ के लोगों को ये right है कि वो अपना कोई भी government का जो proposal होता है या तो वो उसे accept कर सकते हैं या वो उसे reject कर सकते हैं हिंदी में जैसे अपन न्यूस चैनल में सुनते हैं ना जन्मत संग रहे जो लोगों की इच्छा जन्मत मतलब हो गया जो लोगों ने vote दे के select किया है उसका result जो होता है उसी कहते हैं plebiscity nations के बारे में एक और बार समझा देती हूं मैं आपको nations में क्या होता है nation जो होता है nation का मतलब होता है राश्ट्र हसं ध्यान से सुन लीजेगा nation का मतलब होता है राश्ट्र या देश अब ये कैसे बनेगा जब आपके past जो होगी same feeling होगी आपके अलग-अलग country के लोग रहल नेशन कब बनेगा आपके जो पास्ट हो जो भी आपका पास्ट हो पास्ट मतलब अपना भूत का जो पिछला गुजर गया उसमें आप लोगों ने बहुत एक सेम एक्सपीरियंस किया हो मतलब आप जब हम अपनी आजादी के बारे में पढ़ते हैं तो आपकी आजादी और म मतलब संग तंगर्शिया स्ट्रगल या कोई एक्सपीरियंस वह लेगा लो और काफी लंबे टाइम से जब आजादी की लड़ाई चल रही थी तब जाके हमें आजादी मिली ना तो यह होता है अब इसके बाद है कि किमलिशन आफ लॉंग पास्ट कमलिशन होता है एकटा क और टिके सेक्रिफाइस जो भी हमारे जो हीरो थे आजादी की लड़ाई के माच महारान प्रताप ले लो तॉचारै आप शिवाजी ले ले लो इन सबस्क्राइब या था जितना भी बलिदान दीया था वो सब हमारा कॉमन रहेगा ठीक है है हिए पस्न मतलब जो हेरो वाली फील देदे ठीक है ग्रेट मैंन जो इस में मनना मतलब या प्छांसि या नीस में नहीं जो भी हमारे ही रहे हिए अजादी की लड़ाई के वह सब ठीके ग्लॉरी मतलब होता है इसाफ गर्व से कैसा को कि या यह हमारा देश है यह हमारा भारत जो है सोनी की चा प्रमिलेशन बताया बेटा एक खटा होना ठीक है अब इसके बाद है एक और पाइंट जो आपने बोला था कि पहरी डेफिनेशन तो नेशन की यह हो गई कि नेशन क्या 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 लाएगा जिसके पास लॉंग पास्ट हो एंडेवर्स का सक्रिफाइस और डिवोशन हो दूस मतलब अभी जो मैं आपको समझा रही थी कि आपके मेरे लिए जो एक स्टोरी है ने आजादी की वो सेम है कि जो मात्मा गादी ने संगर्श किया जवाल लाल नहरू आए सुबाश चंदर बोस आए ऐसा तो नहीं है ना किसी की स्टोरी में लाड मांट बेटन आ गया नेप चाहिए मतलब कि आप उसके साथ मिलके खड़े ओए हो सब मिलके ख़़े हुए हो थीक एउस्टारी मतलब होता है कुई एक का लाट के सलए दूतरी साव मिलके लोगा खड़े रहते हैं ना कि दो हो येडिश इन इंगलिश देबा मीनिग ऑफ डाइन इस्ती निंग्लिश क कहेंगे नैने सीट रिंण को से चौ ताना शाह लोग वोते हैं मतलब इसको दानियस्टी को एग्लिष में क्या या की इपन हम simplified गैने ट्रियोग के लेंगे यह टिॉक ए फिरें मोगल डाइनस्टी तो यह होता है सामराज जे, सामराज जे को अपन ने बोला इंगलिश में, जो भी, सामराज जे मतलब कोई area हो गया, कोई reason हो गया, तो उससे कह देते है kingdom, ठीक है दिबा, absoluteism, absoluteism क्या होता है बेटा, हिंदी में इसे कहता है निरंकुषवाद, निरंकुषवाद मतलब कि किसी एक राजा, ता पर्फेक्ट होना, जो बैस, जो पर्फेक्ट होती है, कोई भी चीज जो बहुत perfect हो, तो absoluteism, यहाँ है जो जो तानश में आशा हो, वह सबसे बड़ा है, आप उसका जो लोर, हो और भॉस नहीं कर सकते, ठीक है तो कल इसी टाइम पे, सेम टाइम पे मिलते हैं, तब सक यह डाउट पूछने रही है